नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में 70 में BPSC PT 2024 के लिए प्रिवेस एर कोस्टन डिस्कस करेंगे ये आपके प्राचिन भारत के इतिहास का वीडियो नमबर सकेंड और अंतियम वीडियो है टुटल आपके प्राचिन भारत के इतिहास में 187 सवाल पूछा गया है सारे को डिस् अगर वीडियो आप सभी को हिलफू लेगा तो चैनल को सस्क्राइब जरूर किजएगा तो आए देखते हैं पहला को स्थित पाटली पूत्र में अस्थित चंद्रगूप्त का महल मुक्ता बना था तो किस से बना था तो लकड़ी से बना हुआ था बोधी सत्व पद्व मन के प्यंटिंग अस्थित है तो कहां अस्थित है तो अजन्ता में अस्थित है अजन्ता महरास्ट में है बिहार में बिकरम सिला बिस बिद्याले के सम्मन्द में निमलखित कथनों पर आपको बिचार करना है तो बिचार कर लेजी और इसमें कौन सा कथन आपकी गलत है उसे पालवंस की राजा गोपाल परथम के दवरा किया गया था, तो ये भी आपका गलत है, धर्म पाल के दवरा किया गया था, बहुत धर्म का ब्रजियान संपरदाय, यहां फुला फुला यह ठीक है, यहां खगोल बिग्यान, तर्क सास्त्र, पानुन, बयाकरन और दरसन जैसे अन वेसे भी पढ़ाय जाते थे तो ये बात भी सही है तो इसमें गलत हो जाएगा एक और दू आपके तो इसका एंसर ए हो जाएगा बेकरम सिला विस्विद्याले किनके द्वारा अस्थापित किया गया था किनके द्वारा अस्थापित किया गया था बिक्रम सिला सिच्छा केंदर के संस्थापक का नाम क्या है तो उनका नाम है धर्म पाल निमलकित में से किस मौर राजा ने दक्कन की बिजय प्राप्त किया गया तो चंद्रगुप्त के द्वारा बिजय प्राप्त किया गया था अभिलेख जिससे यह परमानित होता है कि चंद्रगुप्त का परभाव पच्छी भारत पर था किस अभिलेक से ये परमानित होता है तो आपको ध्यान रखना उस अभिलेक का नाम है रुद दामन का जुनागड़ अभिलेक है तो इसका एंसर C हो जाएगा निम्लिखित में से कौन सा छेत्र असुक के समराज में समलित नहीं था तो इसमें अफगानिस्तान बिहार कलिंग समलित था जबकि स्रिलंका समलित नहीं था कलिंग यूद कवए था तो 261 BC में कलिंग यूद हुआ था असुक के सासनकाल में बहुत सभा किस नगर में आयोजित की गई ये कब किया गया है एक कहां पर किया गया है तो पाटली पुत्र में किया गया है असुक के ससनकाल में बहुत सभा का आयोजन किस नगर में किया गया है पाटली पुत्र में किया गया है जो पहला सभा होता है वो अपके राजगरे में होता है दुसरा बैसाली में होता है तिसरा पाटली पुत्र म चोठा कुंडल बन में पहला के समय अजासत्रू दुसरा के समय काला सोक तिसरा के समय असोक चोठा के समय कनिश्क आपके सासक थे असोक के सिला लेखों में परियुक्त भासा है तो कौन सी भासा आपके परियुक्त है असोक के अभिलेख में तो प्रकिर्थ भासा आपके परि प्रचिन भारत की कौन सी लिपी दाहने से बाई और लिखी जाती है तो ये खरोश्टी लिपी है ये क्या है दाहने से बाई और लिखी जाती इस से इधर लिखा जाता है उल्टा लिखा जाता है असोक के धम का मुल संदेश क्या था जो असोक है उनके द्वारा धम चलाए ग धार्मिक सहन सीलता ये सारे था तो एक से अधिक अंसर इसका ठीक हो जाएगा केवल हुआ अस्तम जिसमें असोक ने स्वें को मगत का समराट बताया तो किसमें बताया है भबरु अस्तम में बताया है आपने सिर्या लेखों में असोख समानता किस नाम से जाने जाते हैं तो आपको ध्यान रखना है प्रिया दर्सी के नाम से जाने जाते हैं असोख के अभी लेखों को पहली बार इनके द्वारा पढ़ा गया किन के दवारा पढ़ा गया है तो 1837 में James Principe के दवारा पढ़ा गया है James Principe के दवारा पढ़ा गया है तो इसका answer A हो जाएगा कौटिल के अर्थ सास्त में किस पहलू पर परकास डाला गया है तो कौटिल के अर्थ सास्त पुस्तक में राजनितिक नितियों पर प्रकास डाला गया है ना कि अर्थ सास्त पर तो इसका एंसर आपका भी हो जाएगा अर्थ सास्त नामक पुस्तक का लिखक कौन था तो इस पुस्तक का लिखक कौटिल था कौन था इस पुष्टक का लेखक आपके कौटिल है कौटिल की पुष्टक अर्थ सास्त्र किस विशे पर अधारित है तो राजनितिक विशे पर अधारित है तो इसका एंसर यह हो जाएगा उपरुक्त में से कोई नही निम्लिकित में से कौन सा मंदिर काची पूरम में अस् भीम बेट का अस्थल है तो मद परदेश राज में भीम बेट का अस्थल है निमलखित कथनों पर आपको विचार करना है तो विचार कर लिजी इसमें कौन सा कथन आपके सही है इसके बारे में बता ना है फाहियान एक चीनी यात्री था जो हसवर्धन के दरबार में आया था ये गलत है चंद्रगुप्त दूतिये के दरबार में आया था हुएन संग एक चिनी यात्री है जो चंद्रगुप दूतिये के दरवार में आया था तो फाहियान आया था चंद्रगुप दूतिये और हासे हसबर्धन और हासे हुएन संग इसे याद रखेगा तो इसमें दोनों को दोनों क्या है गलत हो जाएगा तो उपरोप्त में से कोई नहीं हो जाएगा प्रसित चीनी यात्री फाहियान ने किसके सासनकाल में भारत की यात्रा की तो फाहियान जो है चंद्रगुप्त दूतिय के सासनकाल में भारत की यात्रा करता है मेगा स्थिनीज ने भारती समाज को कितने स्रेनियों में विभाजित किया तो साथ स्रेनियों में विभाजित किया था मौर समाज का साथ वरगों में विभाजन का विशेश रूप से उलेक किया गया है तो मेगा स्थिनिज के पुष्टक इंडिका में किया गया है, तो D इसका एंसर हो जाएगा, इतिहास के प्राचीन और मध यूगीन काल के रजाओं और उनके द स्वराई लिखी गई रचनाओं का, सही मिलान किस एउग में किया गया है, तो सही मिलान B में किया गया है महंदर बर्मन, मत बिलास प्रहसन पेरी पल्स ओप दर एरिथेरियन सी किसने लिखी है तो इसका लिखा किसका दवरा किया गया है जानकारी उपलब्द नहीं है तो इसका एंसर हो जाएगा उस रोत जिरुमें पाटले पुत्र के प्रसासन का वर्नन उपलब्द है उस रोत का नाम क्या है इंडिका उसका नाम है पाटले पुत्र को किस सासक ने स्वर पर्थम अपनी राजधानी बनाई तो इसका एंसर क्या हो जाएगा एह हो जाएगा इनमें से किसने स्वर परतम ब्यापक पैमाने पर स्वर्न मुद्रा का परचलन किया तो यह किया गया था बीम कड़ फिसेस के द्वारा प्रगोत कहां का राजा था तो प्रगोत जो है अवंती का राजा था अवंती का राजा तो यह प्रकास बर्मन के द्वारा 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 प्रकास बर का जो उधरन दिया गया है भानु गुप्त का एरन अभिलेख में भानु गुप्त का एरन अभिलेख में शुब सुंग बंस के बाद किस बंस ने भारत पर राज किया तो सुंग बंस के बाद भारत पर कन्नव राज बंस ने सासन किया था राजा खारविल का नाम जुड़ा ह तो किस से जुड़ा हुआ है हाथी गुफा लेक के साथ किस गुप्त सासक ने अपने बड़े भाई की हत्या कर सत्ता प्राप्त की तो किस के दौरा ये काम किया गया तो चंद गुप्त दूतिय के दौरा ये काम किया गया था नगरों का क्रामिक पतन किस काल की एक महत्पूर्ण बिसिस्ता है तो गुप्त काल की एक परमुख बिसिस्ता है निम्लिकित में से कौन सा बंदर का गुप्त काल में उत्तर भारती बेपार के लिए उप्योगी है तो उत्र भारती बेपार के लिए जो उपयोगी है उसका नाम है ताम लिपती और भरोच ताम लिपती आपके पच्छी मंगाल में है भरोच आपके गुजरात में है तो इसका एंसर हो जागा ए हो जागा ए हो जागा ए हो जागा एक से अधिक एंसर कि सासक वंस ने मंदिरों एबं ब्रहामनों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया तो गुप्त वंस ने जो है मंदिरों एबं ब्रहामनों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था गुप्त योग में भूमी राजस्व की दर क्या थी तो इसकी दर्थी उपज का छठा भाग वागवत समपरदाई के विकास में किसकी देन अत्यादिक थी तो इसमें ध्यान रखना है कि गुप्त धर्म की अत्यादिक देन थी इनमें से किसने पहली बार ये बैख्या की थी कि पिर्थिवी के अपनी धूरी पर घूमने के कारण प्रते दिन सुरियदे एवन सुरियास्त होता है तो इसमें याद रखना है कि आरभट ने पहली बार ये बैख्या की थी तो इसका एंसर ए हो जाएगा इन में سے कौन गुप्त काल में ऑउजदी के छेतर में अपने कार के लिए जाना जाते हैं तो देखे इस में से किसी का सम्मध आपकी गुप्त काल से नहीं है तो इसका answer ई हो जाएगा लेकिन जो BPSC है इसका answer आपके सुसृत दिया था लेकिन इसका एंसर इव जागा क्योंकि जो सुस्तूत हैं इनके काल के नहीं है इसे नोट कर लिजेगा वर्धन राजमस की अस्थापना किस ने की किस के दleb रहा किया गया तो पुस्व भुति वन्स के दलब किया गया है अगला सवाले की चीनी यात्री हुएन सांग ने किस विस्विद्याले में अधियान किया था उस विस्विद्याले का नाम किया है तो नलंदा विस्विद्याले उसका नाम है वेन सांग की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसीद नगर कौन था तो सबसे जो प्रसीद नगर था उसका नाम था मतुरा क्या नाम था मतुरा कभी बान निवासी था तो पाटली पूत्र का था चिनी आत्री इत्सिंग ने बिहार का भर्मन किया लगवक तो कब करता है तो इसमें से जो आपके दिया गया है कोई नहीं ये कब करता है तो 671-672 में आपके करता है नलंदा विस्विद्याले के संस्थापक काउन थे तो इसके संस्थापक थे कुमार गुप्त प्रथम प्रथम थे नलंदा विस्विद्याले के बिनास के कारण थे बिनास के सबसे अधी कारण था मुसलमान आपके सबसे वाला कारण था तामर पत्र लेख दरसाते हैं कि प्राचीन काल में बिहार के रजाओं का संपर्ख था तो जावा और सुमात्रा से था। सुबर्न भूमी का वह राजा कौन था जिसने दलंदा में एक बहुत बिहार के अस्थापना किता था। उसके रख रखाओ है तु अपने दूत द्वारा देव पाल से पांच गाउं दान देने के लिए प्राथना की तो इसमें ध्यान रखना है बोला गया था बाल पुत्र देव के द्वारा ही प्राथना किया गया था इसका एंसर आपका C हो जाएगा। नेक्स्ट है कि खजुराहो मंदिर अस्थापत के दिर्मान में सहयोगी थे तो चंदेल आपके सहयोगी थे तो इसका एंसर A हो जाएगा। तो कपास के बेपार का महतपूर्ण केंदर था तो इसका एंसर आपका B हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि तमिल नाडू में था कहाँ पर था तमिल नाडू में। नेक्स्ट है कि पिर्थिवी राजरासो के लेखा कौन है तो लेखा का नाम है चंदर बरदाई के नाम है चंदर बरदाई। पिर्थिविराज रासो नामक पुष्तक किसके दौरा लिखी गई है तो ये भी आपके चंदर बरदाय के दौरा लिखा गया है Next है कि स्वप्न वास बदता के लेखा कौन है तो इसमें ध्यान डखना इसके लेखा का नाम है भास के नाम है अगला सवाल है कि कुमार संभव महा कापकिस कवी ने लिखा है तो काली दास के दोरा लिखा गया है नेक्स्ट है किरा तुरजुनिये पुस्तक के लेखक को ने ये किस ने लिखा है तो आपको ध्यान रखना है भारवी के दोरा लिखा गया है नेक्स्ट है कि उस शुरुत का नाम बताईए जो प्राचिन भारत के बेपारिक मारगों पर मौन है तो मिलिंद पन हो है कौन है मिलिंद पन हो हर सरीत नामक को उस तक किस ने लिखी है तो बान भट के दुबरा लिखा गया है बान भट के दुबरा लिखा गया है चोल वंस का समस्थापक कौन था? तो चोल वंस का समस्थापक बिजय याले था बिजय याले था चोल काल किसके लिए प्रसित था? तो चोल काल ग्राम पंचायत के लिए प्रसित था कौन सा मद्ध कारिन भारती समराज ब्यापक अस्दर पर अस्थानिय सोसासन के लिए प्रसित था तो कौन था चोल था दच्छिन भारत के मंद्रियों के आकरसक द्वार क्या कहलाते हैं तो इसे गोपूराम बोला जाता है नलंदा बिस्वेद्याले ग्यान का महान केंद्र था तो आपको ध्यान रखना यह बाओध धर्म का था बाओध धर्म का अजासत्रू के वंस का नाम क्या है जो अजासत्रू है इसका संबंद किस वंस है तो इसका संबंद हरियक वंस है वे से चक जिन से बुद्धने माविनिस कर्मन के बाद सबसे पहले ज्ञान प्राप्ति का प्रियास किया तो अलार कलाम एबं रुद्रक राम पुत्र के साथ में तो इसका एंसर क्या हो जाएगा C हो जाएगा ये दोनों आपके गुरु हैं गौत्वम बुद्ध के अस्ट प्रधान मंत्री परिशद किस राज प्रबंधर में सहायक है तो आपको ध्यान रखना है जो सहायक है सिवा जी के राज प्रबंधर में सहायक है इसका एंसर आपका D हो जाएगा अगला सवाल है कि अस्ट परधान का गठन किस ने किया है तो किस के दोरा किया गया होगा ये सिवा जी के दोरा किया गया है सिवा जी के दोरा अस्ट प्रधान मंत्री परिशत थी तो इसमें ध्यान रखना है मराठा प्रशाशन में मौरबंस का अंतिम सासक कौन था जो मौरबंस है इसका अंतिम सासक बिरेदर्थ था अंतिम मौर समराथ था अंतिम मौर समराथ था उसका नाम क्या है तो उसका नाम है बिरेदर्थ, कहना में बिरेदर्थ, वह अस्थान जहां महाविर ने पुर्ण अधात में ग्यान प्राप्त किया, केवल प्राप्त किया, तो कहां प्राप्त किया, जंभिक ग्राम में प्राप्त किया, जंभिक ग्राम में, तो इसका एंसर आपका D हो तो यह चंपा थी कहां पर चंपा कलहन की पुश्तक का नाम क्या है तो कलहन की पुश्तक का नाम है राज तरंगनी गुपत काल में सीसे के सिखे की एक बड़ी संख्या जारी की गई तो किसके दवरा जारी किया गया ये जारी किया गया साथ बहानों के दवरा असोक की नीति के आर्थिक परिनामों के करण ही मौर समराज का पतन अधिकांस्ता उचित था इस तत्थ में किसने विश्वास किया तो विश्वास किया गया रुमिला थापर के द्वारा, रुमिला थापर एक इतिहास कार है प्रसीद इलहाबाद प्रसस्ती का लेखक कौन था? तो इसके लेखक है हरी सिन, कौन है? हरी सिन, जो समुद्ध गुप्त का दरबारी कभी था बरा, बुदूर, बिश्व में सबसे अध्भूत अस्तूप है इसके मुर्ती और मुर्ती कला, किसका सामदार उधारन है? तो आपको ध्यान रखना है, भारत, जावा, कला का महावंस के अनुसार, विम्वी सार किस आयू में सिहासन पर बैठा था? तो पंद्रा वर्स की आयू में सिहासन पर बैठा था बराबर परवत संखला अस्तित, गोरत गिरी किसके द्वारा बिजित की गई? तो यह किया गिया खारवेल के द्वारा मैथली भासा का विकास निम्लिखित में से किसके संखनकाल के दौरान शुरू होता है? इनके जो चरक है, इनका सम्मद्ध चिकिस्ता से है, उसके बाद है ब्रहम पूत्र, जो ब्रहम पूत्र है, इनका सम्मद्ध गनित से हैं ना? तो जबकि चरक का समन्द आपके चिकिस्ता सो हो जाएगा उसके बाद वरा महिर तो यह अपके हो जाएगा जो तिस बिसाखदत नाटक कार क्या है नाटक कार नेक्स्ट की राणीती की अरंबेक पुस्तक नेती सार किसके दवरा लिखी गई है तो कमंदक के दवरा लिखा चिनी सुरूत के अनुसार सिरलंका के सासक मेग बरमन ने गया में बौध मंदिर बनाने की अनुमति के लिए निम्लिकेत में से किस गुपत राजा के पास एक मिसनरी भीजा था तो सम्मुन रिगुपत के पास में भीजा था इसमें टोटल आपके 87 सवाल हुआ कितना सही कि आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब बताएगा और टोटल कितना हो गया तो टोटल 187 कोसन हो गया दो पार्ट में यहां साथ के एकजाम में सवल अव